Hello hello and hello, welcome back to the channel guys. Start करने से पहले एक बात, I am sorry, मुझे पता है इस चैनल पर लगभग मैंने एक साल से एक भी वीडियो नहीं पोस्ट करी है। लाइफ में बहुत सारी चीजें चल रही थी। Now everything is sorted, now we are back. अब आपको इस चैनल पर रेगुलर वीडियोस मिलती रहेंगी। और जो मुझे नहीं जानते मैं बता दूं, मेरा नाम है सागर और मैं दोनों हाथ जोड़कर आपका स्वागत करता हूं। सो, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी चीज के बारे में जो आपको आपका weight loss करने में बहुत ज्यादा हेल्प कर सकती है। एक ऐसी चीज जो हमारे आसपास बहुत इजीली अवेलेबल है, बहुत ज्यादा सस्ती है, बहुत ज्यादा अफोर्डेबल है। वो चीज है ये, जी हाँ, कॉफी। ये दो रुपए की चीज आपको पतला, आपको बहुत ज्यादा पतला कर सकती है। वैसे तो ब्लैक कॉफ़ी के बहुत सारे फायदे, बहुत सारे नुकसान हैं, उन सब के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ब्लैक कॉफ़ी कैसे आपको पतला करने में हेल्प कर सकती है, उसके पीछे क्या लॉजिक्स हैं। सो, पहला लॉजिक ये है कि खाना खाने के बाद हमारी बॉडी के अंदर glucose डेवलप होता है। glucose का काम होता है कि बॉडी के अंदर फैट बनाना, लेकिन जब हम ब्लैक कॉफ़ी पीते हैं, ब्लैक कॉफ़ी के अंदर होता है chlorogenic acids. जब भी chlorogenic acid हमारी बॉडी के अंदर जाता है वो glucose की स्पीड को कम कर देता है और ऑटोमेटिकली खाना खाने के बाद अगर हम ब्लैक कॉफ़ी पीते हैं तो हमारा फैट बनना भी, उसकी स्पीड भी कम हो जाती है। ब्लैक कॉफ़ी के अंदर नेचुरल antioxidants भी होते हैं, उससे भी ऑटोमेटिकली फैट रिड्यूस होता है। ये तो सबको पता है ब्लैक कॉफ़ी के अंदर बहुत सारा caffeine होता है, लेकिन caffeine पीने से हमारा metabolism बहुत ज्यादा फास्ट हो जाता है और उससे हमारे खाने की क्रेविंग, भूख भी बहुत ज्यादा, डिजायर्स कम हो जाते हैं। पर्सनली मैं ये चीज फॉलो करता हूं, जब भी मुझे कहीं बाहर जाना होता है, किसी पार्टी में जाना होता है, उससे पहले ही घर से मैं एक ब्लैक कॉफ़ी पीकर जाता हूं, सो that मेरा बाहर जाकर ज्यादा खाने का मन ना करे, मेरी क्रेविंग कम रहे और मैं बहुत ज्यादा फैट कंज्यूम ना करूं। फोर्थ लॉजिक ये है कि ब्लैक कॉफ़ी पीने से हमारी बॉडी का वाटर कंटेंट लेवल कम हो जाता है और जितना ज्यादा वाटर कंटेंट कम होगा हमारी बॉडी का, वेट तो ऑटोमेटिकली कम होगा ना मेरे भाई। एक बात और याद रखना, अगर आपने ब्लैक कॉफ़ी weight loss करने के लिए पीनी है तो उसके अंदर आपने कुछ भी ऐड नहीं करना। No milk, no sugar, no cream, no sugar free, nothing, because black coffee के अंदर ऑलरेडी जीरो कैलोरीज होती हैं। अगर आपने इनमें से कुछ भी ऐड किया ब्लैक कॉफ़ी के अंदर तो उसके जितने सारे मैंने बेनिफिट्स बताए थे वो भी हो जाएंगे जीरो। सो, ये थे कुछ फायदे ब्लैक कॉफ़ी के फॉर weight loss. लेकिन दुनिया में ऐसा तो कुछ भी नहीं है जिसके सिर्फ फायदे फायदे हो, कोई नुकसान ना हो। दुनिया में हर एक चीज के एक फायदा है तो एक नुकसान भी है। सो, अब मैं आपको बताता हूं बहुत ज्यादा ब्लैक कॉफ़ी पीने के नुकसान क्या होते हैं। ब्लैक कॉफ़ी पीने से बहुत ज्यादा नुकसान भी हैं। ब्लैक कॉफ़ी पीने से एक तो स्लीपिंग रूटीन खराब होता है, कभी बहुत जल्दी नींद आएगी, कभी बहुत लेट नींद आएगी। बहुत ज्यादा ब्लैक कॉफ़ी पीने से स्टमक के अंदर एसिडिटी भी होती है, स्टमक अपसेट भी रहता है। ब्लैक कॉफ़ी पीने से टीथ भी बहुत जल्दी येलो होते हैं। सो, समरी ये है कि ब्लैक कॉफ़ी पीने से weight loss में हेल्प तो जरूर होता है, फायदा जरूर होता है। सो माई एडवाइस, आप इसको अपनी डेली रूटीन में जरूर बहुत इजीली ऐड कर सकते हो। I know पीने में बहुत ज्यादा कड़वी लगती है, लेकिन एंड ऑफ द डे आप उसका फायदा देखो। ब्लैक कॉफ़ी के बहुत सारे फायदे भी हैं, अगर कोई भी चीज लिमिट में करी जाए तो उसके बहुत ज्यादा पॉजिटिव्स भी होते हैं। सो, आज की वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। आई होप आज की वीडियो में आपको कुछ नॉलेजेबल मिला हो एंड प्रॉमिस अब आपको रेगुलर वीडियोस मिलती रहेंगी। इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बहुत ही जल्द मिलते हैं अगली वीडियो में।